हलवाने उपकारगार से तीन बंदियों ने भागने का प्रियास किया लेकिन उनकी इस साज़िश को एक संत्री की सज़क्ता ने नाकाम कर दिया जेल से भागने वाले तीनों कैदी नानक मक्तार, नर्सिंगपुर और दर्भंगा के हैं तीनों कैंदी 376 पॉक्सो एक्ट में सजा काट रहे हैं पता चला है कि जेल की दिवारे पानने वाला कैदी गौरशर्मा जिस वक्त कूदा उसके पास से एक हल्दी का पावडर भी ब्रामत हुआ आपको पताते चलें ये घटना सुबा पाच बच के चालिस नट की है ये तीनों बंदी भंडारे के लिए लकडी लेने कारपेंडर कफ्ष के बाहर गए थे इसी दौरान तीनों लकड्यों के ढेर पर चड़कर भागने की फराफ में थे उन्हें जेल के करमचारी ने भागने से पहले ही दभोश लिया बंदियों की साजिश को नाकाम करने पर जेल आई जी ने जेल अधिक्षक और कर्मचारी की सराहन की इधर क्यादी को पकड़ने वाले संत्री सुनील दस शर्मा को पुरुसकार देने की गोशना की जबकी ड्यूटी पर देर से आने वाले योगिश पांडे को नोटिस जारी किया गया आज सुबे जेल खुलते ही ये घटना हुई क्योंकि जिस जगा से वो छट पे चड़े थे वहाँ जिस सिपाई की ड्यूटी थी वो आने में थोड़ा उसे विलंब हुआ जिस कारण बंदियों को मौका मिला और वो दो लोग छट पे चड़ने पे सफल हुए एक आदमी हैंडिल तूटने की वज़ा से नीचे अंदर ही गिर गया उन दो में से भी एक आदमी एड्मिस्टेटिव ब्लॉग पे आ गया और दूसरा आदमी इलेक्टिक फेंसिंग से पार नहीं कर पाया वो वहीं फस गया और हमारे संत्री और हवलदार जो की सुबह पराता काल जंडा चड़ा रहे थे वो जंडा चड़ाते ही उन्होंने द दिए गया